नमस्कार दोस्तों, ओन पैस्यू कंपनी को बुटान में बैन कर दिया है और बुटान में ओन पैस्यू कंपनी को जो वहां की OCP है, जैसे हमारे यहां MCA है, उसने एक पेरमीड स्कीम बताया है, सारी की सारी न्यूज क्या है, वो मैं आप लोग को बताऊंगा, और कौन-कौन लोग इसमें सामिर है, मैं आप लोग को एक बात बोल रहा था बहुत दिनों से, और बहुत दिनों से मैं ये भी बोल रहा था कि OCP के खिलाब जाच भी शुरू हो चुकी है, तो उस जाच का रिजेंट भी आपके सामने आ चुका है, गेम ओवर हो गया है, और दूसरा मैं बोल रहा था कि पूरा गैंग है जो इसमें काम कर रहा है, ये पूरी न्यूज क्या है, और भुटान की एजेंसी ने जब जाच की, क्या पाया उसमें, और क्या हुआ, और कहां से कंपलेंट शुरू हुई, कितने लोग इन्वोल थे इसमें, कौन-कौन वो गैंग के सदस् होगा, कुछ लोग यहां पर ऐसे हैं, जो हुनस्ट रिवीव के नाम पर लोग को बेवकूप बनाते हैं, कुछ लोग ऐसे भी नई दुकाने खुल चुकी हैं, एक आदमी जो हुनस्ट रिवीव देता है आप लोगको, जब ऐसमभारक कुछ बात बोल देता है, तो वो क्य बोलते हैं कि यह सुभार के मुझ से निकल गई होगी उल्ट पुल्ट कोई भी तरक देते हैं मैं कहता हूं कि आप लोग जूट बोलिए जूट का पुलिंदा बनाइए लोगों को लुटवाईए लेकिन तरक के आदार पर बोलिए कम से कम होनस्त का तो नाम मत लीजिए आप तो दूसरा मैं यहां पे कहना चाहूंगा जो एक कुछ दलाल बैठे हैं यूटूब पे इन लोगों से भी पूछिएगा अभी ओन पैसिव का सीओ ऐस उभार जो डिस्कलेमर आपके सामने लगाया है सो चुहे खाके बिली चली हर्ज को बारा लाग से ज्यादा लोगों से 97-97 डोलर लेकर अब वो बोल रहा है किसी इनकम की कोई यहां पे गारेंटी नहीं है कोई वादे यहां पे नहीं है और कोई अगर ऐसा बोलता है जो वादे करता है कि यहां पे आपको इनकम मिलेगी बहुत सारे पैसे आएंगे या ऐसा कोई भी सपना दिखाता है तो वो इ अगला जनमतीन ऐसा होगा यह O Connect तयार कर लिया है, Connect Me तयार कर लिया है, O Stop तयार कर लिया है, आपके जो है कानु वो फट जाएंगे, ऐसी न्यूज आपके सामने आएगी, दुनिया आपको देखेगी, आप जब चलेंगे तो दुनिया आपको नोटिस करेगी कि यह On Passive का फा की Legal Team को Message करिए, खुदी सारी चीजे बना रहे हैं, खुदी सारी चीजे आप लोग को दिखा रहे हैं, सारा का सारा चीज की यह लोग सरकार के पास भी ना जाएं, ताकि हमारा बंडा फोट ना हो, अभी बुट्टान से तो बैन हो गया है, जिसकी में सारी न्यूज पढ़ लोग को अभी बता रहा हूं, इसी वीडियो में सारा दिखाऊंगा, बुटान में बैंच हो चुकी है, और पाइरमिड स्कीम उसको बता दिया है, और यह जो कुछ यूटूब पे दल्ले बैठे हैं, जो अपनी दलाली ले रहे हैं, चंद सिक्कों के भरो से फैके हुए अ आप लोग ये देखिए, मैं इतने दिन से आप लोग को जगा रहा हूं, लेकिन यहाँ पे कोई कारवाई नहीं करवा रहा है, लेकिन वहाँ पे बुटान में, कितनी जल्दी लोग समल गए और उन्होंने, इस पर F.I.R. की और फिर क्या कारवाई हुई और कैसे ये सारी ह आ रहा हूं, ये जो दल्ले यूटूब पे बैठे हैं, कुछ लोग दलाली करते हैं, इन लोगों ने आप लोग को बड़े-बड़े सपने दिखाए, और यही लोग आके आपको अपडेट दे रहे हैं, कि ओन पैस्यू कंपनी का ऐसा डिस्कलेमर आया है, लेकिन ये नहीं बताया, खुलके कि हम भी उन्हीं लोगों में से, जिन लोगों ने आप लोगों को बड़े-बड़े सपने दिखाए, बैक एंड पे बहुत बड़ा काम चल रहा है, इन से पकड़िये, पूछिये, इनकी रिपोर्ट करिये कि कौन सा काम इन्हों ने बैक एंड पे चलते आप लोग सोच सकते हैं और उसकी कम्यूनिटी कैसी होगी, वो अपनी कम्यूनिटी के लोगों को भी जरूर जोइन कराएगा, उसकी कम्यूनिटी भी वही गरीब लोग की होगी, जो कैसे भी करके अपनी रोजी रोटी का जुगाड करते हैं, और उसको वहाँ पे लगवा इन लोगों को अपने पैसे पहुंचा सके और बहुत सारे नाम तो दोस्तों ऐसे हैं जिन नामों को आप जानते भी नहीं है बाद में आप जानेंगे जब और पैसिव कंपनी पर कारवाई होगी यहां पर मैं एक बात और साफ करना चाहूंगा और कहना भी चाहूंगा मुझ लोगों की गैरेंटी लेकर इसमें पैसे लगवा चुके हैं अब जब वो लोग उनसे हिसाब मांगेंगे तो वो खुद कारवाई करवाई करवाएंगे अब वो उन लोगों को लेकर दिली के जंतरवंतर बैठेंगे या कहां बैठेंगे कैसे सरकार से कारवाई करवाई कि आप लोगों का साहयोग हमेशा मैं दूँगा बहुत सारी चीजे मेरे पास सारे के सारे मैंने सेयो करके रखे वह वह भी मेरे पास है और आप लोगो की जो भी मांग होगी वह भी सरकार तक पहुँचाने के लिए आप लोगों का पूरा साथ हमेशा मेरा साथ आप लोगों के साथ हमेशा बना रहेगा ये सारे काम मैं हमेशा करता रहूँगा लेकिन आप लोगों को खुद ही ये मांग करनी होगी और ये सारी चीजे करनी होगी मुझे जब बुलाओगे जब मेरी ज़रुत पड़ेगी मैं मैं आप लोग को बता दूँ उस link पे click करके भी आज आप इस news को पूरा पढ़ सकते हैं तो यहां से शुरू करते हैं on passive is a pyramid scheme and illegal in Bhutan OCP जैसे हमारी MCA है ऐसे यह वहां की OCP अभी आपको दीरे दीरे आगे पता चल जाएगा the office of consumer protection concluded that an online business called on passive is pyramid scheme and illegal in the country मतलब यह यह कि इनलीगल है यह online business जिसका नाम on passive बोला जाता है यह pyramid scheme है और illegal है हमारे देश में the office investigated the business operation after Bhutan National Bank informed the Royal Monetary Authority of its operation in the Bhutanese market last year इसका मतलब यह है कि OCP ने इसकी investigation की किसके बाद जब Bhutan के National Bank ने इसके बारे में उनको information दी कि Bhutan की जो है market में पिछले साल ऐसे ऐसा एक operation चल रहा है ऐसे ऐसी चीज आई है तो उन्हों ने इसकी पूरी की पूरी जो है जाच परताल की it was found that 13 Bhutanese were promoters of business and 53 Bhutanese invested USD 105 in the business as registration fees इसने जाच की तो इसने पाया कि 13 Bhutan के लोग इसके पर्मोटर थे और 53 जो Bhutan के लोग थे उन्होंने 105 आप लोग जानते है 97 डॉलर और फिर उपर से कुछ जो है यहां पर कुछ चार्ज लगता है तो 105 डॉलर इन लोग ने इस business में as a registration fees यानि के registration fees के तोर पर इन्होंने invest किया आप लोग जानते है register करना कुछ नहीं है खाली back office को login करने के लिए आपको 105 डॉलर देने होते है 97 डॉलर कुछ आपका जो है फिस कट जाती है यानि के वो registration fees है अगर हम बिना पैसे दिये login कर पाएं तो उसका registration fees फिर नहीं बोला जाता है यह registration fees है 105 डॉलर अब आगे सुनिएगा इस news को आप पूरा देखिएगा और उन लोगों तक भी पहुचाएगा जो आपको बहुत दिनों से बुटान के गरीब लोग क्या है अपने पैसे के परती सेंसिटीव रहता है वो समेधन शिल रहता है देश भी गरीब है लोग भी गरीब है तो वो जल्दी ले लेते हैं उसकी जास करवा लेते हैं उन्होंने करवाई अभी आप भी करवाएंगे मेरे को पता है इसके बारे में जितने दिन तक लुट सकते हैं लुटिए लुटवा सकते हैं लुटवाईए अभी आप भी करवाएंगे दीरे-दीरे क्योंकि लोग बहुत बड़ा क यह उसके अनुसार BNB reported that there are many Bhutanis recruited into the scheme and people deposited the money using a credit card. तो उन्होंने अपना credit card जो है use करके उन्होंने पाया कि उन्होंने अपना credit card use करके इसमें जो है इस scheme में, scheme बता रहे हैं इसको, इस scheme में जो है invest कि अपना ATM, जैसे हमारा ATM है. उन्होंने क्या बताया कि कोई एक बंदा था, उसने USD 1734 की transaction की 2020 से लेकर 2021 तक, पूरी न्यूज आप पढ़िएगा, कबसे जाच हुई है और अब रिजेंट आया इसका, अब यहां पे क्या है कि उस एक ही card से इतनी सारी ID लगी तो वहां के bank ने पाया कि यहां पे कुछ 1734 डोलर की एक साल के अंदर transaction जब उसके card से हुई, और कोई उनका जो bank account था, उनका कुछ ऐसा नहीं होगा, तो उन्होंने जाच की, तो इसमें ज़्यादा हम लोग नहीं गुशते हैं, बहुत बड़ी news है अभी तो आपको बहुत कुछ जानना है इसके बारे में, A reported OCP complied last year, stated that business promoters learned about the business through social media, उस report में उन्होंने पाया कि social media के जरिए इन्हों बिजनेस के बारे में जानकारी लिए, जो ये उनकारी लिए, ए पर्मोटर told OCP, he knew about the business through Facebook in 2020, एक पर्मोटर ने OCP को बताया, जैसे हमारी MCA है, ऐसे OCP है, अब दोबारा नहीं बोलूँगा, तोल्ड OCP, he knew about the business through Facebook in 2020, उसने 2020 में जो है, इसको पाया, own passive मिला उनको, and registered as a member after learning about the compensation plan of the company, उसने company के compensation plan के बारे में जानकर इसमें रजिस्टर किया, यहाँ पर द्यान दीजिया, he recruited close friends and facilitated depositing the registration fees for other members through his personal credit card, उसने क्या किया, अपने close friend हैं, जो उनके दोस्त हैं, family member वगारा, या दोस्त माल लीजिये, दोस्त ही लिखा हैं, आपे दोस्त ही बोल देते हैं, उन लोगों को इसमें जोइन करा दिया, अपने personal credit card से, जो पकड़ा किया, कि इतनी transaction कैसे की, उनसे by hand ले लिए और अपने card से उनकी payment कर दी, while some promoters told officials they joined after learning about it online and the company is yet to be launched, others told they received invitation to join the business from American, यहाँ पे क्या कह रहे हैं, कि कुछ promoters ने बताया, कि उन्होंने online इसके बारे में पता चला उनको, और ये company अभी launch होने जा रही है, ऐसा सोच कर, उन्होंने इसमें join कर लिया, और कुछ दूसरे बताते हैं, कि उन्होंने अमेरिका से invitation लिया, अमेरिका एक कुछ लोग थे, और कुछ और बुटानी देर and managed to recruit under them as downline member, और कुछ बुटान के लोग से, लोग थे, कुछ अमेरिका के लोग, कुछ बुटान के लोग से join किया, कुछ founders, ध्यान दिजेगा, go founders started in 2020, and as of July 2021, 53 people's registration fees amounted to a cash flow of NU 4,12,636, यह इन की कोई currency होगी, यहाँ पर यह क्या करे हैं, उन्होंने go founder के जरिये पैसे दिये, OCP official said that cash deposit, पैसे जो है, वो deposit किये गए, go founder के जरिये, 2020 में जो शुरू हुआ, तो उन्होंने go founder के जरिये, जब उन्होंने starting की, तो go founder के जरिये, उन्होंने own passive company को पैसे दिये, ठीक है, इतने पैसे दिये, यहाँ पर लिखा हुआ है, total 53 people थे, ठीक है न, अब चलिए आगे च danger on the economic interest of consumers, यहाँ पर यह total क्या बता रहा है, इसमें मैं बता दू, इस paragraph में पूरे में, कि यह जो है, ऐसे इस तरह के business और भी नहीं होने चाहिए, और ऐसे business, economy के लिए एक खतरा है, तो यह पूरा पूरा मैंने बता दिया, इसके बारे में, और OCP has also notified the department of trade about the business operation without a business license and issued public notification, notifying that on passive is engaged in unfair trade practices and advising people to refrain from engaging in such practices, तो यह क्या कह रहे है, कि जैसे on passive जैसा कोई business है, और भी ऐसे business ना हो, इनके लिए ध्यान रखना होगा, कार्ट लेने होंगे, ऐसा कुछ यह इसमें बता रहे हैं, अब आगे है, it stated that on passive contravences, provisions of consumer protection act 2012 and consumer protection rules and regulation 2015, इस rule का मतलब on passive ने जो है, वो एलेंट किया है, officially said that most members are recruited to get investors when the company does not have official documents of compensation plan and income disclosure, यहाँ पे अभी आगे चलते हैं, मतलब इसका यह ही है, कि भई उन लोगों ने यही पाया कि इसके पास कोई document नहीं है, और क्या है, इसमें मैंने यह पहले पूरा पड़ रख है, तो इसमें जो इसके member है, उनका भी नाम आएगा, the company has failed to give any tentative date of launch to its member yet, and officially said members are intended to join with promise, चलिए यहाँ पे यह बहुत लंबी चीज़ है, यहाँ पे एक और paragraph अच्छा मिल गया, ओनपैसिव इस दा ब्रेंचाइड ओप इंडिवीजिवल, कार्ड ऐसमभारा, विद को फाउंडर्स की executive कार्ड जेम, यह नाम यहाँ पे याद रखिएगा, ऐसमभारा को तो आप जानते हैं, जेम्स जैडिस, मार्क, डिवर, एंड पीटर सुरूर, यह पीटर सुरूर आ जिनके नाम आप नहीं जानते हैं, तो यह लोग हैं, जो को फाउंडर्स की executive कार्ड, यह यह लोग हैं, यह इसमें सामिल, भूतान की तरप से अगर देगे तो, it was stabilized in 2018 and claims to have a global presence in over 216 country, यह 2018 में स्थापित हुई थी और कलेम करती है कि यह 2016 से 16 कंट्रियों में पूरे worldwide यह काम कर रही है, and would deliver smart business solution with the help of artificial intelligence and machine learning, यह business का solution है, artificial intelligence और machine learning में आप लोग को बताए रहा हो कि कहा artificial intelligence इसमें टेकनोलोजी है, या तो simple सी भी टेकनोलोजी आपको नजर नहीं आई होगी, जो founder के लिए आप लोग को रोका गया था, launch नहीं होई थी, यह आएगा, वो आएगा, इतरा बड़ा होगा, इसो founder की जैसी website तो किसी की personal website भी नहीं होती है, it is claimed that on passive has its, ज्यान दिजेगा, it is claimed, यह दावा करती है, on passive company, that on passive has its headquarter in Orlando USA, इसका Orlando USA में headquarter है, and has two offices in India, cities of Bangalore, मतलब बारत की दो city में इसका office है, Bangalore and Hyderabad, where all software tools are being developed, तो दोस्तों यहाँ पर यह बताए गया है कि यह है, हैदराबाद में office है, और यहाँ पर यह सारा office का address आडरे साब सभी जानते ही है, the company has the plan to launch over 50 to 60 digital products, providing internet solutions such as domain name, website, builder, liquid hosting, यह सारा का सारा यह claim करती है, the claim that all products are customer friendly, simple and easy to use, all the digital products will be bundled into a single monthly, meanwhile OCP also investigated other business called crowd and is investigated other online business card digital, यह यहाँ पर आपने पूरा पड़ लिया अभी इसके बारे में, लगबग, जितना मेरे से होस का महाँ आप लोग को समझा पाया, लेकिन साफ यहाँ पर उन्होंने इसको बैन कर दिया है, यह pyramid scheme है, illegal है, और कुछ लोगों की सिकायत पर, कुछ लोगों की सिका बारे में जाच की, और जाच की तो पता चला, इतने लोग काम कर रहे हैं, उन्होंने बताए कि यहाँ से हमारे को इसके बारे में जानकारी मिली, यहाँ से इसको बारे में जानकारी मिली, फिर उन्होंने इसको बैन कर दिया, pyramid scheme बता कर, अब own passive का CEO ऐस भारा भुटान आप लोग को बता चुका हूँ, और कितनी चीजें आप लोग के सामने लेकर आ चुका हूँ, लेकिन आप लोगों में से कुछ लोग की आखे नहीं खुल रहे हैं, मैं सबको तो नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन अब भी भी 32-40% ऐसे लोग हैं, जिनकी आखे नहीं खुल और वो बिल्कुल own passive को ऐसा मान रहे हैं, जैसे जब मैं वीडियो बना कर उसकी सचाई बताता हूं, तो मेरे को वो एक तरह से अपना दुस्मर समझते हैं, लेकिन मैं आप लोग की आखे खोल रहा हूं, मेरे पास काम इतना है, मेरे पास sponsorship आई इतनी पड़ी है, कि एक वीडि थी, हाइपर वर्स कंपनी की मेरे पास एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, आठ तस जगह से परमोशन के लिए sponsorship आई हुई थी, कि पैसे लो और हमारा लिंक परमोट कर दो, लेकिन मैंने क्या किया, आप लोग के लिए बिल्कुल फ्री में वीडियो बनाई, और मैंने सीरफ अपना रिवी दिया, उसकी छानबिन करके और टाइम भी दिया, तो मैं अपनी चीजें सारी लेकर आया हूँ आज तक आपके सामने, सारी सारी फैक्ट और परूप के साथ लेकर आया हूँ, और आज की ये न्यूज सारी चीजों पर मोहर लगाती जा रही है, और पिछे भ टान में तो एक्शन ले लिया है, पारेमिड स्कीम बता दिया है, बैंड कर दिया है, तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए थैंक्यू, और बाइवाई